वाडी के वेना जलशुद्धिकरंग शेत्र में आग लगने से परिसर में संसनी फैल गई है नगर परिशद वाडी के एक शेत्र वेना नगर टेकरी में जलशुद्धिकरंग केंद्र के परिसर में 26 अप्रेल की दो पहर करीब 12 बजे के करीब अचानात आग लग गई 14 मेल स्थीत वेना जलजलाशे से आने वाले पानी को वाडी में वेना जलजल शुद्धीकरंग केंद्र में शुद्ध किया जाता है और दौलामेθी डिफेंस वाडी क्षेतर में लगवग 3,00,000,000 लोगों को प्रति दिन शुद्ध पेयय जलकिया पूरती की जाती है क्षेत्र में पहाड़ी के नीचे देवी का मंदिर है यहाँ पता चला है कि असामजिक प्रवृत्ति वाले लोग दिन और रात में सक्रिया है और आवेद गतिविदिया यहाँ पर चलती है इसके अलावा जलशुदी के रंग केंद्र की सुरक्षात मगदिवार के स्तानों पर तूड़ गई है और कोई भी आसानी से अंदर घुसपैट करता है 26 अप्रेल की दो पहर 12 बजे के करीब वेना नगर रहवासी गजानन गटलेवार उसी क्षेत्र में रहते है उनके निवास से आग लगती हुई दिखाई दी उन्होंने तुरंत वाड़ी पुलिस टेशन और अभियंता प्रदिपवान खड़े तथा वाड़ी नगर परिशत के अगनी शामन विभाग को जान का रिदी तुरं दल घटना स्टाल पर पहुँच कर आग को नियंतरित किया इसकी वज़े से आग से खाक होने वाले लाग हो रुपयों का प्लास्टिक पाइप बच गया आग लगने के कारण पता नहीं चल पाया है ऐसा माना जता है कि आख शेत्र में ही किसी असामाजित प्रवरुत्ति के कारण जलती हुई सिग्रेट बिड़ी या माचिस की तीली फेकने के कारण लगी हो रात पो परिसर में पुलीस गस्त तथा सम्मंदित विभाग के सवरुक्षन दिवाल का मजबुत बानकाम करने की मांग नगर सेविका सरिता यादव नरिष्ट चरडे केशो बंदरे आशिष्ट नंदागवली ने महराश्र जीवन पराधी करण से की है इन बीस या न्यूस के लिए वाड़ी से सुनिल शेटी के साथ अभिशित पांसी की रिपोर्ट